नमस्कार दोस्तों तो इस क्रैश में कुछ ऐसे स्टॉक होंगे जिनसे हमें बचना पड़ेगा, क्योंकि उसमें सब लोग माल बेचना शुरू कर चुके हैं। और माल क्या मतलब लगभग लगभग आधा माल बेच के निकल चुके हैं जब तक हमें पता चलेगा। तो ऐसे स्टॉक्स में थोड़ा सा बचने की ज़रूरत है। क्यों? देखिए, सारे के सारे जितने भी डी होते हैं डी भी ये सोच के चलते हैं कि इसका फ्यूचर क्या होगा। चाइना में लॉकडाउन लगा हुआ है तो कुछ स्टॉक ऐसे हैं जिनके ऊपर बहुत इंपैक्ट पड़ने वाला है। देखिए, ये एक स्टॉक है जिसमें देखिए फंड एक्चुअली में एक करोड़ शेयर इन्होंने बेच दिए, कोटक ने बेच दिए करीबन करीबन छियानवे लाख शेयर। अगर मैं निप्पॉन की बात करूँ तो वो बेच के बैठा है एटी फाइव से ऊपर। अगर मैं आईसीआईसी की बात करूँ तो वो भी बेच के बैठा है सात लाख मतलब सत्तर लाख से ऊपर। तो सत्तर लाख से ऊपर अगर कोई शेयर बेच रहा नहीं मतलब हर कोई ये शेयर बेच बेच के बाहर निकल रहा है, अपने आप को बाहर निकाल रहा है। तो टोटल जो अमाउंट ऑफ़ शेयर्स बेचे गए हैं वो करीबन करीबन है सात करोड़ चालीस लाख। और शेयर होल्डिंग जितनी पड़ी है म्यूचुअल फंड्स के पास वो करीब नौ करोड़ बची है। तो सोलह सत्रह करोड़ से घटा के सिर्फ़ नौ करोड़ पे आ गई है शेयर होल्डिंग। तो मतलब अगर पाँच परसेंट भी हिस्सेदारी थी म्यूचुअल फंड के बाद तो उन्होंने ढाई परसेंट कर लिया। तो बहुत बड़ा माल बेचा जा रहा है। रीज़न सिंपल है, देखिए। वैसे भी लॉकडाउन लग रहा है चाइना के अंदर और कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं। वर्ल्ड में आपको पता ही है फ्रूट क्रूड के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, रिसेशन की बातें चल रही हैं, बहुत चीज़ें हैं। तो ऐसे स्टॉक्स में पैसे से बचते हैं। देखिए, स्टील अथॉरिटी ऑफ़ इंडिया नाम है। देखिए, ये स्टॉक हमेशा से ऐसे रह सौ के अराउंड फिर नीचे चला गया, फिर थोड़ा ऊपर गया था, एक बार लगा था कि बहुत ऊपर जाएगा बट नहीं जा पाया। पीएसयू है, रीज़न आपको पता ही है, पीएसयू की वजह से नहीं जा पा रहा है। तो इस स्टॉक में नज़र रखनी है। अगर आपके पास है तो थोड़ा सा इसमें पेशेंस रखना पड़ेगा, लॉन्गर टर्म का प्रोस्पेक्टिव रखना पड़ेगा। शॉर्ट टर्म में इसमें ज़्यादा तेज़ी की उम्मीद ना कीजिएगा बिल्कुल भी।